हे गाइस, कहीं जाने से पहले एक से डेढ़ घंटा पहले मैं रेडी होना शुरू करती हूँ, क्योंकि आधा टाइम तो वॉशरूम में ही चला जाता है मेरा। अभी मैंने नहा लिया है। आज मैंने अपना हेयर वॉश नहीं किया है क्योंकि दो दिन पहले मैंने कर लिया था। और अभी मैं यूज़ करूँगी बॉडी लोशन। तो मैं बाहर जब जाती हूँ डे के टाइम पे तो मैं S P F body lotion लगाती हूँ, क्योंकि उससे मेरा बॉडी प्रोटेक्ट रहेगा, सनटैन नहीं होगा और पिगमेंटेशन भी नहीं होगा। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट स्टेप है बाहर जाने से पहले। अभी मैं अपना आईब्रो को थोड़ा सेट कर रही हूँ क्योंकि थोड़ा बहुत ग्रोथ हो गया था और कहीं पे भी बाहर जब जाओ तो ये सारे चीज़ को नोटिस करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि आपका आईब्रो अगर शेप में रहता है, अच्छे से नीट एंड क्लीन लगता है तो बहुत ज़्यादा वेल ग्रूम रहता है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, क्योंकि फेस को, फीचर्स को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करता है, बहुत ज़्यादा पॉपअप करता है। सो येस, ये सारे छोटे छोटे चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। सुबह जब मैं पानी देने आई तो देखा कि मेरा एक टमाटर पूरा रेड हो गया है, दूसरा होने वाला है और तीसरा भी ग्रीन ही है। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मेरे पास बहुत सारा फ्लावर है, बहुत सारा ऐसा मैंने मिर्ची का भी लगाया है, वो भी अभी ग्रो हो रहा है। मैं नर्सरी जाऊँगी दो चार दिन में इंशाल्लाह, और और भी बहुत सारा चीज़ लेके आऊँगी। मुझे बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है ये सारी चीज़ से, थेरेपी है यार। makeup करने से पहले मैं हमेशा आइसिंग करती हूँ, उससे बेस बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस दिखता है, लॉन्ग लास्टिंग रहता है makeup और स्वेटिंग भी नहीं होता है। तो यहाँ पे मुझे इंस्टेंट ग्लो चाहिए था, इसलिए मैं रोज़ पेटल आइसिंग में यूज़ कर रही हूँ। जस्ट पाँच मिनट रखना है, उसके बाद फेस बहुत ज़्यादा हाइड्रेट एंड ग्लो भी करता है। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी टोनर। ये है डाबर का rose toner, just simple rose toner है। इसको मैंने फ्रिज में रख दिया था, अब मैं इसको स्प्रे कर लूँगी क्योंकि मेरे एक्ने होता है तो इसलिए makeup करने से पहले मैं टोनर यूज़ करती हूँ। मुझे एक सिस्टर ने कमेंट किया था कि दी आप अपना makeup ब्रश का कलेक्शन दिखाओ, तो ये रहा।
और मेरे पास ज़्यादा तो नहीं है, पर जितना मुझे ज़रूरत है वो सारे ब्रश मेरे पास है। तो यहाँ पे कॉन्टूर ब्रश, आई शेडो ब्रश और ब्लेंडिंग के लिए, फाउंडेशन ब्लेंडिंग के लिए, ब्लश ऑन, आईब्रो को सेट करने के लिए हर तरीके के ब्रश है। और जो भी ब्रश है वो पैक का है, क्योंकि मुझे पैक का ब्रश बहुत ज़्यादा पसंद है। ये दो जो है ये आई शेडो ब्रश के लिए बहुत अच्छा है और वैसे भी आई शेडो मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ। कंसीलर ब्रश मेरे पास तीन है, बहुत ही अच्छा है, जब जो दिल करे मैं यूज़ कर लेती हूँ और बहुत अच्छे से ब्लेंड होता है। और अभी मैं ब्यूटी ब्लेंडर तब से यूज़ नहीं करती हूँ। और ये है नोज़ कॉन्टूर करने के लिए ब्रश है, आईब्रो के लिए है और बड़ा वाला ये है फाउंडेशन ब्लेंडिंग के लिए, बहुत अच्छे से फाउंडेशन को ब्लेंड करता है। और ये बिग वाला है, ये पाउडर वाला है और ये थोड़ा सा क्रैक हो गया पता नहीं कैसे, पर ये मैं इसमें ब्लशन कर लेती हूँ और ये मैं फेस का कंट्रोल के लिए यूज़ करती हूँ। और ये वाला मैं फाउंडेशन के लिए करती हूँ। पहले मैंने एक लिया था, यूज़ करके मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगा कि मैंने दूसरा भी ले लिया है। और ये रहा मेरा ब्रश का कलेक्शन या फिर जो भी बोलो, जितना मुझे ज़रूरत है उतना ही मैंने लिया है और बहुत ही अच्छा है पैक का ब्रश, तो आप लोग भी ले सकते हो। आप लोग इतना मत लेना, एक कंसीलर के लिए ले लेना और एक फाउंडेशन के लिए ले लेना। और अगर दिल करे तो आई शेडो ब्रश में इन्वेस्ट करते हो, अदरवाइज़ उतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं होता है। सारे ब्रशेस पैक का है, बट ये आईब्रो के लिए जो ब्रशेस है ये पैक का नहीं है। कब लिया था मुझे भी याद नहीं है, पर किसी और ब्रांड का ही है, पर जो भी है इतना ही है। और मैं आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगी कि आप अगर अच्छा एक ब्रश में इन्वेस्ट करना चाहते हो और थोड़ा बहुत रीज़नेबल भी रखना चाहते हो प्राइस को, जैसे 500, 600, 700 में, तो फिर पैक का ब्रश में जा सकते हो। बहुत लॉन्ग लास्टिंग भी चलता है और बहुत अच्छा भी होता है। और गाइस मेरा गला थोड़ा सा ख़राब हो गया है अभी, थोड़ा सा हल्का सा फीवर है, तो वॉइस देने में थोड़ा सा मसला हो रहा है, तो कुछ अगर दिक्कत आप लोगों को सुनने में होगा तो प्लीज़ थोड़ा सा ये कर लेना, इग्नोर कर लेना। मुझे मुझे बहुत तकलीफ़ हो रहा है बोलने में।
makeup करने से पहले मैं अपने Skin care करूँगी और Skin care में मैं अभी सनस्क्रीन लगा रही हूँ क्योंकि मैंने आइसिंग तो कर लिया है, फिर मैंने रोज़ वाटर भी लगा लिया था और अभी मैं सनस्क्रीन लगा रही हूँ। यहाँ पे मैं मॉइस्चराइज़र की स्किप कर रही हूँ क्योंकि सनस्क्रीन बहुत ज़्यादा हाइड्रेटिंग है और मेरा ऑयली एक्ने पोर स्किन है, तो मुझे डे टाइम पे उतना नीड नहीं होता है मॉइस्चराइज़र का, इसलिए मैं मॉइस्चराइज़र को स्किप करती हूँ और अच्छे से अपना फेस को अच्छे से सनस्क्रीन लगा लेती हूँ ताकि प्रोटेक्ट रहे और हाइड्रेट भी रहे।
यहाँ पे मैं मैक का स्टॉप क्रीम लगा रही हूँ, बहुत अच्छा है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये और बहुत अच्छे से स्किन को हाइड्रेट भी करता है और बहुत अच्छे से एक नेचुरल ग्लो भी देता है। तो अच्छे से इसको मैंने पूरा फेस में लगा लिया। अब मैं कंसील करूँगी अपने फेस को। तो फेस का जो कंसील करने का मेरा जो तरीका है, मैं डार्क भी नहीं यूज़ करती हूँ और हाईलाइट करने के लिए भी कंसील यूज़ नहीं करती हूँ। मैं अपना स्किन टोन एग्जैक्ट मेरा ब्राउन स्किन टोन है तो मैं ब्राउन स्किन टोन का ही कंसीलर यूज़ करती हूँ ताकि इवन लगे मेरा स्किन, ज़्यादा ब्राइट ना लगे, मुझे पसंद नहीं आता है वैसा makeup. तो यहाँ पे कंसील हो गया है मेरा फेस। अभी मैं फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ एस्टोलोरा का, ये बहुत अच्छा फाउंडेशन है और मेरा स्किन टोन में एकदम एग्जैक्ट मेरा स्किन टोन का ही है, ब्राउन स्किन टोन का है। और अभी मैं थोड़ा सा ही लेके अपना फेस में और अपने नेक में पूरा अच्छे से इसको लगा लूँगी। यहाँ पे मैं के ब्यूटी का ब्लश यूज़ कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छा है, मेरा फेवरेट है। मैंने दो ट्यूब ख़त्म कर दिए, ये मेरा तीसरा वाला है, बहुत अच्छे से ब्लेंड होता है। ब्लश ऑन डन हो गया है। अब मैं मैक स्टूडियो फिक्स थोड़ा सा अपना लगा के अपना makeup को फिक्स करूँगी, पर ज़्यादा नहीं करना है, जस्ट हल्का सा लाइट हैंड में ही अपना आइज़ के नीचे थोड़ा सा माउथ के एरिया पे जहाँ पे रिंकल्स आ जाता है आफ्टर makeup करने में, दैट्स इट. उसके बाद मैं अपना बिग ब्रश से, पाउडर ब्रश से अब पूरा फेस में जस्ट हल्का हाथ से ही थोड़ा सा डैप डैप कर लेंगे, क्योंकि मेरा ऑयली स्किन है तो मेरा नोज़ टी जोन थोड़ा सा ऑयली हो जाता है, दैट्स इट. इससे ज़्यादा मुझे और कोई भी पाउडर वगैरह कुछ भी लगाना नहीं है। अब मैं थोड़ा सा ही हाइलाइटर लगाऊंगी, मैक का हाइलाइटर बहुत ही अच्छा है, जस्ट हल्का सा हाईलाइट करता है, दैट्स इट. बहुत ही अच्छा हाइलाइटर है ये, बिल्कुल भी वैसा वाला चमक नहीं देता है। अब मैं अपना आईब्रो को अच्छे से फिल कर लूँगी, जहाँ पे गैप है वहाँ पे अच्छे से आईब्रो को फिल करके ब्रश कर लूँगी ताकि नेचुरल लगे and brown colour natural look देता है। यहाँ पे मैं न्यूड आईशैडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ। डे टाइम है तो न्यूड कलर ही अच्छा लगता है और सोबर लगता है बहुत। थोड़ा सा जस्ट प्रोडक्ट लेके उसको अच्छे से ब्लेंड करना है बहुत ही हल्के हाथ से। makeup को लॉक करने के लिए अच्छे से सेटिंग स्प्रे लगा लेंगे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको कभी भी स्किप मत करना। मस्करा लगाना मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मस्करा लगाने से फेस इतना अच्छा लगता है, आंखें इतना ज़्यादा खूबसूरत अट्रैक्टिव लगता है। अगर आप makeup में ज़्यादा कुछ नहीं, जस्ट मस्करा सनस्क्रीन लगाओगे फेस में और लिप टिंट या फिर आप कोई भी लिपस्टिक लगा सकते हो, उसमें ही गुड टू गो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी लगता है। यहाँ पे मैं न्यूड कलर का लिप लाइनर यूज़ करूँगी क्योंकि मेरा जो outfit है उस हिसाब से न्यूड कलर भी जाएगा। और लिपस्टिक में मैं रेड और न्यूड दोनों को मैं मिक्स करके लगाऊँगी ताकि मेरा outfit के साथ वो जाए। सो गाइस makeup डन हो गया है, अब outfit चलो दिखाती हूँ। सो, मैंने मेन तरह से कुर्ती ऑर्डर दिया था क्योंकि lunch date है और डे पे मैं जा रही हूँ, तो मैंने सोचा मैं वाइट कलर का कुछ भी मैं ले लेती हूँ। तो मुझे ये कुर्ती बहुत अच्छा लगा था और डर के मारे हाथ देख रही थी ताकि कुछ गंदा ना लग जाए। सो, ये कुर्ती मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था। ये कुर्ती ना आलिया भट्ट का कुछ ऐसा कुछ दिखा रहा था पहना हुआ, तो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा था वीडियो और मुझे ऐसा दिख गया सेम टू सेम, तो मैंने भी ऑर्डर कर दिया है। और कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल और बहुत ज़्यादा प्यारा है, इसका स्लीव्स भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और इसका नेक भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। मुझे ये पर्सनली बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगा है। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये बहुत ज़्यादा क्लासी लग रहा है और इसका जो प्लाजो है उसमें भी वर्क किया है नीचे, और जो दुपट्टा है वो कॉटन का नहीं है ऑफ कोर्स, बट जो दुपट्टा भी है वो भी बहुत ही प्यारा है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। तो मुझे बहुत ही ओवरऑल मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताना। अब मैं हेयर का क्या करूँ स्टाइल वो मैं सोच रही हूँ, क्योंकि हमेशा मेरा पंगा वही रहता है कभी जाने के टाइम पे। तो अभी तो मैं फ़िलहाल अपने हेयर में डिटेंगल कर रही हूँ और मैंने सोचा झटपट में मैं हमेशा एक ही हेयर स्टाइल बनाती हूँ जो कि एकदम झट में बन जाता है, वो है मैं पोनी बना लेती हूँ। तो अभी मैं वही करूँगी और डे के टाइम में पोनी बना लूँगी तो तब भी चलेगा, ओवरऑल लुक तो अच्छा ही लगने वाला है। सो पोनी बनाने के लिए यहाँ पे मैं रबर बैंड यूज़ करूँगी, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं और बहुत अच्छे से पोनी भी बन जाता है। पोनी मेरा कंप्लीट हो गया है, पर यहाँ पे बेबी हेयर दिख रहा है तो इसको भी मैं सेट कर लूँगी। बेबी हेयर को सेट करने के लिए यहाँ पे मैं हेयर वैक्स बाम यूज़ कर रही हूँ। बहुत अच्छे से बेबी हेयर को सेट हो जाता है एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्लीन लुक लग रहा है। सो yes, अभी मैं पूरी तरीके से रेडी हो गई हूँ। अब मैं अपना outfit पहन के आती हूँ।
यहाँ पे मैंने अपना नया वॉच भी पहन लिया है। आप लोगों को एक चीज़ मैं दिखाती हूँ, मैं जब भी कोई भी कुर्ती लेती हूँ, सूट लेती हूँ, हमेशा मैं दो साइज़ बड़ी लेती हूँ ताकि मैं फ्यूचर में अगर मोटी हो जाऊँ तो मैं पहन सकूँ। देख रहे हो मेरा सोच कितना आगे तक जाता है। और अभी मैं हील्स में मेरे पास दो ऑप्शन था न्यूड का, तो मैंने ज़ारा का ही ये वाला न्यूड वाला हील पहन लिया है। एंड अभी मैं थोड़ी सी लंबी भी दिख रही हूँ एंड कम्प्लीटली रेडी हो गई हूँ। मेरी एक बहन ने भी मुझे बोला था कि makeup video SHARE करो, तो makeup में ज़्यादा कुछ खास तो आता नहीं है, पर मैं अपने आप को प्रेजेंटेबल दिखाने के लिए जितना करती हूँ तो मैंने आप लोगों को SHARE कर दिया है। सो video आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताना। ये मेरा first get ready with me था आप लोगों के साथ। I hope आप लोगों को video मेरा अच्छा लगा होगा। मैंने कोशिश किया है, अगर अच्छा लगा है तो video को क्या करना है आप लोगों को पता है। सो video अगर अच्छा लगा है तो video को लाइक करना, SHARE करना और SUBSCRIBE करना। फिर मैं मिलूँगी मेरे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए खुश रहिए, बहुत सारा प्यार, बाय, Love you all.